हेलो एवरीवन, मैं सीए विशाल असोपा आज Panoramic Education की तरफ से आज इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं Ind AS 16 का थोड़ा सा डिफिकल्ट सा topic, that is decommissioning liability. जी हाँ, Decommissioning लायबिलिटी ऑफन ऐसा होता है कि यार स्टूडेंट्स एग्जाम में छोड़ के जाते हैं और मुझे लगा कि यार इस वीडियो में उसके बारे में हमें डिस्कस करना चाहिए। लेकिन Decommissioning लायबिलिटी से पहले हमें यह पता होना चाहिए कि एग्जैक्टली Ind AS 16 के अंदर क्या बातें बोल के रखी है with regards to subsequent recognition, because कहीं ना कहीं वो Decommissioning लायबिलिटी वाला पार्ट ज्यादा क्लियर तभी हो पाएगा जब हम लोग के दिमाग में ये क्लियर होगा कि यार प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट जो Ind AS 16 में आती है उसके लिए दो मॉडल जो है वो Ind AS 16 ने हमें बताया है सबसीक्वेंट मेजरमेंट में। एक है कॉस्ट मॉडल और दूसरा है रिवैल्यूएशन मॉडल। अब रिवैल्यूएशन मॉडल में किस तरीके की ट्रीटमेंट होती है, कॉस्ट मॉडल में किस तरीके की ट्रीटमेंट होती है, उसका मैं एक बार आपको ब्रीफिंग दे देता हूं एंड देन हम लोग डिस्कस करेंगे with regards to decommissioning liability कि कैसे उसके जो भी चेंजेस है वो हम रिकॉग्नाइज करेंगे। और एक क्वेश्चन जो आपको डिफिकल्ट पड़ता है विच इज क्वेश्चन नंबर 6, उसके बारे में हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं, इस वीडियो में बने रहे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सबसीक्वेंट मेजरमेंट की। जी Ind AS 16 ने आपको दो यहाँ पे मॉडल देके रखे हुए हैं सर, पहला मॉडल कॉस्ट मॉडल और दूसरा रिवैल्यूएशन मॉडल। कहते हैं कि यार प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट कोई भी अगर Ind AS 16 में आ रही है तो एंटिटी चाहे तो कॉस्ट मॉडल भी फॉलो कर सकता है और एंटिटी चाहे तो रिवैल्यूएशन मॉडल भी फॉलो कर सकता है। अगर एंटिटी कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रहा है, इन सच केस थीम यही रहेगी कि हिस्टोरिकल कॉस्ट पे आपका जो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है वो रिकॉर्ड होगा और जो भी सबसीक्वेंट डेप्रिसिएशन है वो माइनस होते जाएंगे और सबसीक्वेंट इंपेयरमेंट लॉसेस Ind AS 36 वाले भी माइनस होते जाएंगे। लेकिन अगर एंटिटी रिवैल्यूएशन मॉडल फॉलो कर रहा है, दोनों ही केस हो सकते हैं, रिवैल्यूएशन गेन भी हो सकता है एंटिटी को और रिवैल्यूएशन लॉस भी हो सकता है। अगर एंटिटी को रिवैल्यूएशन गेन हो रहा है और सबसे पहली बार हो रहा है तो वो आपका अमाउंट ओसीआई के अंदर जाएगा, हमारा जो असेट है वो इंक्रीज हो जाएगा और ये जो रिवैल्यूएशन गेन है वो ओसीआई में जाएगा। लेट्स से कि फर्स्ट टाइम अगर एंटिटी को रिवैल्यूएशन लॉस हो रहा है, इन सच केस ये लॉस आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में जाएगा, हम लोग का असेट भी डिक्रीज होगा और ये जो भी लॉसेस है वो आपके प्रॉफिट एंड लॉस में चले जाएंगे। अब सब्सिक्वेंटली वापस से रिवैल्यूएशन गेन हो रहा है या लॉस हो रहा है, उसकी ट्रीटमेंट इस बात पर निर्भर करती है कि पहली बार क्या हो रहा था। लेट्स से कि हम लोग को फर्स्ट टाइम भी गेन हुआ था, इस बार वापस से मुबारक हो आपको गेन हुआ है। In such case first time भी अमाउंट ओसीआई में गई थी, इस बार भी अमाउंट ओसीआई में गई है। लेट्स से कि फर्स्ट टाइम हम लोग को गेन हुआ था लेकिन इस बार लॉस हो रहा है, जो भी अमाउंट आपकी जो है वो ओसीआई के अंदर दिख रही है पहले वो रिड्यूस हो जाएगी, उसके बाद की जो भी अमाउंट है वो आपकी प्रॉफिट एंड लॉस में चली जाएगी। फर्स्ट टाइम हम लोग को लॉस हुआ था, इस बार गेन हुआ है, जितना हम लोग ने पहले प्रॉफिट एंड लॉस में डाला था सेम अमाउंट पहले जो है वो प्रॉफिट एंड लॉस में क्रेडिट होगी और बाकी अमाउंट का रिवैल्यूएशन सरप्लस ओसीआई के अंदर दोस्तों क्रिएट हो जाएगा। फर्स्ट टाइम हमें लॉस हुआ था, इस बार भी लॉस हुआ है, पहले भी प्रॉफिट एंड लॉस में गया था, इस बार भी प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। ये बातें मैं इतनी स्पीडली इसलिए कर रहा हूं बिकॉज ये मान के चल रहा हूं कि आपको ये वाला पार्ट क्लियर है।
अब हम लोग मेनली डिस्कस करने वाले हैं Decommissioning लायबिलिटी के बारे में। सबसे पहले थोड़ा सा ब्रीफली बता दूं क्या है Decommissioning लायबिलिटी। वेल, एंटिटी कोई आज असेट खरीदता है और भविष्य में उसकी ऑब्लिगेशन आती है कि यार कुछ खर्चे आपको करने पड़ेंगे उसको वापस से डिसमेंटल करने के, उस असेट को वापस से डिसमेंटल करने के। इसके दो एग्जाम्पल मैं आपको दे देता हूं। एक है nuclear power plant. Let's say कि एंटिटी किसी जगह पे न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो एस्टैब्लिश करती है, लेकिन गवर्नमेंट बोलती है कि बॉस तेरे को मैं न्यूक्लियर पावर प्लांट एस्टैब्लिश करने की परमिशन सिर्फ एक शर्त पे दे रहा हूं। हमने पूछा क्या? कहा कि भाई आप ये जगह को वैसी की वैसी बना के जाओगे। आज आप न्यूक्लियर का जब काम कर रहे हो तो बहुत सारी रेडिएशन जो है वो एक्सपोज हो रही है। इन सच केस पूरा का पूरा आसपास का जो हैबिटेबल एरिया है वो खराब हो रहा है, और इन फ्यूचर जब ये जगह आप खाली छोड़ के जाओगे तो उस केस में ये जगह भी जो है वो रहने लायक नहीं बनेगी। तो आपकी जिम्मेदारी बनती है सारे इक्विपमेंट्स आप प्रॉपरली क्लीन करके जाओगे, और वो खर्चा हम लोग को कुछ साल बाद आने वाला है, लेकिन उस खर्चे की अकाउंटिंग आज होनी जरूरी है, बिकॉज कायदे अनुसार देखा जाए तो इस पावर प्लांट का फायदा हम लोग को वन टू टेन इयर्स में हो रहा था। अब भले ही टेंथ ईयर पे खर्चा आता है, स्टिल हम लोग ने जो बेनिफिट है वो तो वन टू टेन ईयर ऑब्टेन किया है, तो ये खर्चे का एलोकेशन टेंथ ईयर में हो ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है दोस्तों। इसलिए हम लोग उस खर्चे को आज ही जब मशीन को कैपिटलाइज कर रहे हैं, जब पावर प्लांट को हम लोग असेट के तौर पे दिखा रहे हैं, इन सच केस वो खर्चे को भी हम लोग यहाँ पे असेट की कॉस्ट में ऐड कर देते हैं। सर लेकिन खर्चा तो दस साल बाद लगने वाला है, आज हम लोग कैसे असेट की कॉस्ट में ऐड करेंगे? वेल, उस खर्चे को हम लोग डिस्काउंट करेंगे आज की प्रेजेंट वैल्यू पे, एंड देन वो प्रेजेंट वैल्यू जो है वो असेट की कॉस्ट में ऐड होगा, और हमें एक सिंपल सी एंट्री मार देनी है, that is asset account debit, asset account debit to provision. ये प्रोविजन हम लोग की लाइबिलिटी बन जाएगी और ये जो असेट है इसकी कॉस्ट के अंदर भी ये अमाउंट आ जाएगी। ये असेट हम लोग का दस साल तक गोइंग फॉरवर्ड डेप्रिशिएट होगा और इस प्रोविजन में हम लोग का time to time finance cost जो है वो ऐड होता जाएगा, बिकॉज हमारा इंटेंशन यही है कि लेट से कि दस हजार की लाइबिलिटी थी दस साल बाद और आज उसकी प्रेजेंट वैल्यू हम मान के चलते हैं कि छह हजार आ रही है, तो हम लोग का टाइम टू टाइम धीरे धीरे ये फाइनेंस कॉस्ट ऐड होते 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 हमारी लाइबिलिटी दोस्तों दस हजार की बन जाए और एक एंट्री में हम लोग काम खत्म कर दे, which is provision to bank, right. और वहां तक पहुंचने के लिए उसकी तैयारी हमें आज से ही शुरू करनी पड़ेगी, राइट। तो ये तो बेसिक है, आई गेस यहां पे किसी को दिक्कत नहीं आती समझने में, ये क्लियर ही रहता है। मुद्दा या फिर कंफ्यूजन तब होने लगती है जब इस प्रोविजन की अमाउंट्स में चेंजेस आने लगते हैं। वेल, प्रोविजन आपका एक एस्टिमेट है, अंदाजा है, और अंदाजों का तो उसूल ही होता है कि भाई ये बदलेंगे। और इस केस में ईयर वन में हम लोग ने कोई भी अंदाजा मारा रहेगा, ईयर टू में भी ये अंदाजा बदलेगा, शायद ईयर थ्री में भी बदले, तो वो अंदाजों के बदलने पे किस तरीके की अकाउंटिंग होगी वो हमारे लिए जानना जरूरी है। और वो अकाउंटिंग आपकी कॉस्ट मॉडल के अनुसार अलग होगी और रिवैल्यूएशन मॉडल के साथ अलग होगी। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ट्रीटमेंट की अंडर कॉस्ट मॉडल। कहते हैं कि प्रोविजनिंग की अमाउंट अगर चेंज हो रही है और कॉस्ट मॉडल अगर हम फॉलो कर रहे हैं तो किस तरीके से ट्रीट करना है, हम एक एग्जाम्पल के साथ चलते हैं। वेल, एग्जाम्पल में मैं लेता हूं एक प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट जिसको मैंने खरीदने के लिए आज के आज अभी के अभी नगद दस लाख रुपए दिए हैं।
और इसको मुझे जो है वो कल जाके डीकमीशनिंग करना है, मतलब कुल मिला के डिसमेंटल करना है। और जब मैं डीकमीशनिंग करूंगा पचास हजार की कॉस्ट आने वाली है और ये डीकमीशनिंग मुझे पांच साल बाद करनी है। मुझे डिस्काउंट रेट देके रखा हुआ है। सर ये डिस्काउंट रेट क्या होता है? मेजरली ये डिस्काउंट रेट आपका इन्फ्लेशन रेट होता है, जो कि दस परसेंट हम लोग को क्वेश्चन ने दिया हुआ है। अब इस केस में सबसे पहले इनिशियल डेट पे मुझे ये प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट की एंट्री मारनी पड़ेगी और कैपिटलाइज जो अमाउंट होगी वो होगी दस लाख प्लस फिफ्टी थाउजेंड को हम लोग ने डिस्काउंट किया हुआ है at the rate ten percent for five years. अगर हम यहाँ पे अमाउंट निकालने जाए fifty thousand divided by one point one, one two three four five, तो हमारी अमाउंट आ रही है thirty one thousand forty six rupees. ये अमाउंट मेरी आज कैपिटलाइज हो जाएगी और मुझे यहाँ पे एंट्री मारनी पड़ेगी asset account debit, asset account debit ten lakhs thirty one thousand forty six rupees to bank दस लाख और to provision for decommissioning liability. ये प्रोविजन फॉर डीकमीशनिंग लायबिलिटी हमारी अमाउंट होगी थ्री वन जीरो फोर सिक्स। और इसी तरीके से हम लोग की जो बैलेंस शीट है उसमें एक असेट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा ten lakh thirty one thousand forty six rupees का, और यहां पे दोस्तों मेरा प्रोविजन क्रिएट हो जाएगा thirty one thousand forty six rupees का। अब गोइंग फॉरवर्ड क्या होगा? वेल, गोइंग फॉरवर्ड ये मशीन आपकी जो है वो पांच साल के लिए डेप्रिशिएट होगी और ये जो प्रोविजन है इस पे पांच साल का फाइनेंस कॉस्ट हर साल ऐड होते जाएगा, बिकॉज इकतीस हजार छियालीस रुपया और पचास हजार में जो फर्क है वो मात्र टाइम वैल्यू ऑफ मनी का है, और इस टाइम वैल्यू ऑफ मनी के फर्क को हम लोग फाइनेंसिंग के टर्म्स में फाइनेंस कॉस्ट के अंदर सबस्यूम करेंगे, right. So going forward let's say कि ईयर वन के एंड पे ऐसी सिचुएशन आके रखी हुई है जहां पे हमने ट्रीट कर लिया है, हमने ट्रीट किया और सबसे पहले एंट्री मारी डेप्रिसिएशन की। वेल, डेप्रिसिएशन की यहां पे मैं एंट्री मारता हूं depreciation account debit to asset account. Ten lakh thirty one thousand forty six को मैं यहां पे डेप्रिशिएट करने जा रहा हूं फॉर फाइव इयर्स। हमारी यहां पे अमाउंट आ रही है two zero six two zero nine, two zero six two zero nine, two zero six two zero nine. ये वाली अमाउंट मेरे असेट की कॉस्ट से दोस्तों रिड्यूस हो जाएगी। दूसरा, हमें यहां पे फाइनेंस कॉस्ट ऐड करना है इस प्रोविजन में, तो finance cost account debit to provision for decommissioning. Sir किस रेट से करेंगे? ऑब्वियसली जिस रेट से हम लोग ने डिस्काउंट किया रहेगा थ्री वन जीरो फोर सिक्स पे हम लोग यहाँ पे टेन परसेंट लगाएंगे और हमारी अमाउंट आ रही है three one zero four point six, three one zero four point six. तो आज अगर मैं इस डेट पे बताऊं that is thirty first March, year end की पोजीशन क्या है, तो हम लोग का जो असेट दिख रहा है, हम लोग का जो असेट दिख रहा है वो दिख रहा है ten lakh thirty one thousand forty six minus ten lakh thirty four thousand, ten lakh thirty one thousand forty six minus यहाँ पे हम लोग का two zero six two zero nine दोस्तों माइनस हो जाएगा और मेरा सुंदर सा असेट दिखेगा eight two four eight three seven, eight two four eight three seven. और रही बात प्रोविजन की, तो प्रोविजन की अगर हम बात करें three one zero four six and plus three one zero four six plus three one 404.6। आंसर हमारा आ रहा है 34,150। ये हम लोग के ईयर वन के एंड की सिचुएशन है। मुझे अभी अभी खबर आई है कि क्या एस्टिमेट लगाया था प्रेजेंट वैल्यू के टर्म्स में। आज आप जो भी लाइबिलिटी दिखा रहे हो दोस्त वो बहुत ही ज्यादा है। इनफैक्ट आज के टर्म्स में 2000 की जो लाइबिलिटी है वो कम हुई है। हमें अभी अभी खबर आई है there is decrease in the provision by rupees 2000। हमने जो लाइबिलिटी क्रिएट की थी आज के टर्म्स में, आज के टर्म्स में वो कितनी दिख रही है 34,150, उसमें 2000 की कटौती आई है। अगर हम कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रहे हैं, जो कि हम लोग इस केस में कर ही रहे, तो इन सच केस ये प्रोविजन से दोस्तों अमाउंट कम हो जाएगा। There is a reduction in liability. हम 2000 क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे और हमारी अमाउंट बचेगी 32150 और सेम अमाउंट दोस्तों मेरी एसेट की कॉस्ट से कम हो जाएगा। Reduction in liability same amount 2000 की और मेरी यहाँ पे अमाउंट बचेगी 822837, 822837। गोइंग फॉरवर्ड आने वाले 4 साल में ये अमाउंट हमारी डेप्रिशिएट होगी और अब से मुझे गोइंग फॉरवर्ड फाइनेंस कॉस्ट दोस्तों 32150 में लगाना है। अब अगर लेट से सर इस केस में इंक्रीज हुआ होता तो कुछ नहीं, यहाँ पे आपका जो है वो लाइबिलिटी ऐड हो जाता और यहाँ पे एसेट की कॉस्ट में ऐड हो जाता। मतलब जहाँ पे हम लोग कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रहे हैं and if there is change in the liability going forward, आपको कुछ नहीं करना है, असेट की कॉस्ट के साथ एडजस्ट कर देना है। अगर लाइबिलिटी बढ़ा है तो असेट की कॉस्ट को बढ़ा देना है और अगर लाइबिलिटी कम हो रहा है तो असेट की कॉस्ट को भी आप क्या कर दीजिए, रिड्यूस कर दीजिए। लेकिन चैलेंजिंग कहां पे होता है, जहां पे हम लोग रीवैल्यूएशन मॉडल फॉलो कर रहे हैं। Well I guess cost model आपको अच्छे से समझ आ गया रहेगा। इसका एक क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे देके रखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर 5। क्वेश्चन नंबर 5 आपको देके रखा हुआ है, आप ये सॉल्व करने जाओगे इजीली आपको ये आ जाएगा। लेकिन आज जो चैलेंजिंग क्वेश्चन है वो हम सॉल्व करने वाले हैं, which is question number 6। Question number 6 की अगर हम बात करें तो इस केस में हम लोग रीवैल्यूएशन मॉडल फॉलो कर रहे हैं और रीवैल्यूएशन मॉडल के लिए क्या गाइडेंस देके रखी हुई है। रीवैल्यूएशन मॉडल के लिए गाइडेंस तो बहुत ही अलग तरीके की देके रखी है। कहते हैं कि कोई भी अगर चेंजेस आते हैं तो वो डिपेंड करता है कि पहली बार क्या हुआ था, रिवैल्यूएशन गेन हुआ था या रिवैल्यूएशन लॉस हुआ था, राइट। बट हम लोग इसको धीरे-धीरे समझने की चल, कोशिश करते हैं कि एग्जैक्टली रिवैल्यूएशन मॉडल में जो भी आपका लॉजिक बैठता है ट्रीटमेंट का वो किस तरीके से बैठता है, राइट। सो लेट से कि मैं इसी केस की बात कर रहा हूं, यहां पे अगर हम लोग रिवैल्यूएशन मॉडल फॉलो करते और मैं सेम अमाउंट्स यहां पे ले रहा हूं, हमारी असेट की कॉस्ट कितनी होगी सर, फिर सेम टू सेम भाई 10 लाख, हमारा प्रोविजन का अमाउंट सेम टू सेम 50,000, हमारा discount rate same to same 10%, right. और आज के डेट में मैंने उस असेट को कैपिटलाइज करके रखा हुआ है एट 10,31,000, 46 रुपीज में। हमारा दोस्तों प्रोविजन भी दिख रहा है। सर कितने का? वेल प्रोविजन दिख रहा है 31046 का। ये हम लोग ने लास्ट सम में क्रिएट किया था, no need to create again. अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मैं इसको डेप्रिशिएट कर देता हूं सेम अमाउंट से जो मैंने लास्ट टाइम पे की थी, that is 206209, 206209, और हमारी अमाउंट बन चुकी है 824837। और यहां पे मैंने फाइनेंस कॉस्ट ऐड कर दिया है। ये फाइनेंस कॉस्ट मेरा प्रॉफिट एंड लॉस में चला जाएगा 3104.6, 3104.6। टोटल अमाउंट यहां पे मेरी हो चुकी है 34,150। डिट्टो मैंने जो लास्ट सम में किया था इस सम में वापस रिपीट किया है। अब मैं यहाँ पे प्रोविजन में जो भी रिडक्शन आया है ये मान के चलता हूं कि ईयर 1 में नहीं आ रहा, ईयर 2 में आ रहा है। इनफैक्ट ईयर 1 में तो हम लोग चीजें रीवैल्यू कर रहे हैं और मेरी लाइबिलिटी वैसी की वैसी है। ईयर 1 में मैं जब रीवैल्यूएशन कर रहा हूं तो उस केस में मेरा जो अमाउंट है वो आ रहा है यहाँ पे ऑफ 9 लैक्स। कहते हैं कि भाई आपकी जो असेट की कॉस्ट है वो कितने की है, 9 लाख की है। मैंने रीवैल्यूएशन मॉडल फॉलो किया है। सर क्या हमारे पास ऑप्शन रहता है? डेफिनेटली। सब्सिक्वेंटली आप अगर Ind AS 16 में आ रहे हो तो उस केस में आप कॉस्ट मॉडल भी फॉलो कर सकते हो और आप रीवैल्यूएशन मॉडल भी। एंटिटी ने जो है वो रीवैल्यूएशन मॉडल फॉलो किया है और बहुत ही सही डिसीजन रहा, क्योंकि ईयर 1 के एंड में आपकी जो अमाउंट दिख रही है फेयर वैल्यू की वो दिख रही है 9 लाख रुपीस। हमें यहां पे दोस्तों रीवैल्यूएशन गेन हुआ है। Revaluation gain of rupees 9 lakh minus 824837। हम लोग का रिवैल्यूएशन गेन यहां पे दिख रहा है 75163 का, और अब मेरी अमाउंट हो चुकी है टोटल 9 लाख की। अब अगेन मैं गाइडेंस वापस से बता देता हूं, अगर आपको सबसे पहली बार रिवैल्यूएशन गेन हो रहा है तो अमाउंट ओसीआई में जाएगी, अगर सबसे पहली बार रिवैल्यूएशन लॉस हो रहा है तो अमाउंट प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगी। अगर पहले भी गेन हुआ था अभी वापस से आपको गेन हो रहा है, वापस से अमाउंट आपकी ओसीआई में जाएगी। पहले आपको गेन हुआ था अब लॉस हो रहा है तो ओसीआई के अंदर जो भी अमाउंट है वो पहले आपको रिड्यूस करनी है और बचे हुई अमाउंट आपके प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगी। पहले अगर हमें लॉस हुआ था अब अगर हम लोग को गेन हो रहा है, इन सच केस आपकी जो अमाउंट है वो पहले प्रॉफिट एंड लॉस में जो अमाउंट गई थी वो रिवर्स होगी, बचे हुई ओसीआई में जाएगी। पहले भी लॉस अभी भी लॉस, पहले भी पीएनएल में गया था अभी भी पीएनएल में। ये वाले पार्ट पे मैं इतना फोकस नहीं कर रहा because ये मैं मान के चल रहा हूं कि आपको आता है। यहाँ पे बस मैंने बस रिविजन कराया, एक छोटा सा आप समझ लो कि भाई, अ, ट्रेलर सा दिखाया हुआ है, राइट। यहां पे मैंने revaluation gain as such OCI में दिखा दिया ऑफ 75163। revaluation गेन दोस्तों मैंने ओसीआई में दिखा दिया 75163। अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एक और साल गुजर चुका है। हमारे यहाँ पे पहले तो हमें डेप्रिशिएट करना पड़ेगा असेट, और अब अगर देखा जाए तो लाइफ सिर्फ 4 इयर्स की बची हुई है। लाइफ 4 इयर्स की बची हुई है। मैंने 9 लाख को डिवाइडेड बाई 4 किया, मेरा जो अमाउंट आ रहा है डेप्रिसिएशन का वो आ रहा है 2,25,000, और अब मेरी जो अमाउंट बची हुई है 9 lakh minus two lakh twenty five thousand, it is six lakh seventy five thousand.
और इस पे मैं फिर से एक साल के लिए फाइनेंस कॉस्ट ऐड करूंगा, 34150 इंटू 10%, हमारी अमाउंट आ रही है 34150 इंटू 10%, 3415, हमारा यहाँ पे टोटल आ रहा है 37565। अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे यहाँ पे क्या हुआ है, एक साल और एज सच, अ, गुजर चुका है और अब मेरी वैल्यू दिख रही है 6,75,000 की और यहाँ पे मेरा वैल्यू दिख रहा है 37,565 का। हमें बोलते हैं कि भाई आपको जो है लाइबिलिटी में रिडक्शन आया है, प्रेजेंट वैल्यू के टर्म्स में 2000 की लाइबिलिटी क्या हो रही है, रिड्यूस हो रही है। तो आपको सबसे पहला स्टेप क्या करना है, लाइबिलिटी से 2000 की अमाउंट माइनस कर देनी चाहिए। ये तो दोनों जगह पे आप सेम करते हो, 35,565, 35,565 रुपीस। लेकिन अब जब सब्सिक्वेंटली आपको सेकंड ट्रीटमेंट मारनी है तो आप इसके साथ अमाउंट एडजस्ट नहीं करोगे, रैदर आपको ठीक ऐसे मानना है कि भाई पहले आपका रिवैल्यूएशन में क्या हुआ था उसके हिसाब से यहाँ पे मुझे ट्रीटमेंट देनी है। और उसके पीछे बहुत ही बढ़िया लॉजिक है, मैं आपको गोइंग फॉरवर्ड अभी बताऊंगा। यहाँ पे एकदम सिंपल सा हम लोग को देखना है कि भाई लाइबिलिटी में रिडक्शन आया है, लाइबिलिटी में रिडक्शन आया है तो ये तो एज गुड एज हम लोग का फायदा हो गया, और ये फायदे को हम लोग रीवैल्यूएशन गेन का नाम भी देना चाहे तो दे सकते हैं। हालांकि ये सही नहीं होगा because असेट के वैल्यू में ऐसा कुछ चेंजेस नहीं आया है, बट सब्सिक्वेंटली अगर ठीक से एनालाइज करें तो ये रिवैल्यूएशन गेन की तरह ही आपकी अमाउंट है। कैसे हम लोग यहाँ पे देखते हैं, लेट से, लेट से, लेट से कि अगर मेरी जो फेयर वैल्यू आ रही है वो 6,75,000 ही आ रही है, यहाँ पे जब मैं अकाउंटिंग कर रहा हूं, हमें ऑलरेडी ईयर 1 खत्म हो गया था, हमारा ईयर 2 भी खत्म हो गया है और ईयर 2 में हमारी वैल्यू आ रही है 6,75,000 की। अगर देखा जाए तो अभी फिलहाल के लिए ना ही गेन क्रिएट करने की जरूरत है ना ही लॉस। मैं अगर कॉस्ट मॉडल वाली ट्रीटमेंट रिवैल्यूएशन में करूं, कॉस्ट मॉडल वाली ट्रीटमेंट रिवैल्यूएशन में करूं, तो इन सच केस मैं यहां पे क्या करूंगा, यहां से 2000 माइनस कर दूंगा और मेरी अमाउंट कितनी हो जाएगी, 6,73,000। और फिर मैं वापस से एक गेन क्रिएट करूंगा क्योंकि मेरी वैल्यू तो कितनी दिख रही है 6,75,000 की, तो मैं यहां पे वापस से 2000 लिखूंगा और फिर से ये गेन कहां पे जाएगा, ओसीआई में जाएगा, और मेरा जो ओसीआई का गेन है वो 2000 से ऐड हो जाएगा। तो इतनी मेहनत क्यों करनी, आप जब मशीन को एडजस्ट करोगे फिर से फेयर वैल्यू पे लाओगे तो बातें तो वैसी होनी ना जैसे रिवैल्यूएशन गेन या लॉस की होती है। सो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे आप मान सकते हो if there is a decrease in a liability, treat such as a revaluation gain, and if there is increase in the liability, that is increase in the provision, treat such as revaluation loss. एकदम सिंपल सा लॉजिक लेके चलना है कि अगर लाइबिलिटी में डिक्रीज आया तो आपके लिए रिवैल्यूएशन गेन होगा और लाइबिलिटी में इंक्रीज आया तो आपके लिए रिवैल्यूएशन लॉस होगा, बिकॉज अल्टीमेटली एंड पॉइंट में ट्रीटमेंट उसका वैसा ही होना है। आप पहले एसेट की कॉस्ट को एडजस्ट करोगे, आप फेयर वैल्यू को चेक करोगे एंड अकॉर्डिंगली जो है वो वापस से गेन या लॉस की तरह ही उसे ट्रीट करोगे, राइट। सो ये लोग बोल रहे हैं कि आप सेकंड इफेक्ट सीधा ही दे दो, जैसे कि अगर इस पॉइंट ऑफ टाइम पे मेरा रिवैल्यूएशन गेन हुआ होता तो वो ओसीआई में जाता। मान के चलना है कि रिवैल्यूएशन गेन हुआ है, कहां पे जाएगा? ओसीआई में जाएगा। कहां पे जाएगा? ओसीआई में जाएगा। सर अगर इस पॉइंट ऑफ टाइम पे लाइबिलिटी इंक्रीज हुई होती तो, अगर ये लाइबिलिटी आपकी इंक्रीज हुई होती तो आप यहां पे ऐड करते, अगर ये लाइबिलिटी इंक्रीज हुई होती तो आप यहां पे ऐड करते और आपका ये अमाउंट दिखता 39,565 का। लेकिन ये जो लाइबिलिटी इंक्रीज है इसको आपको फिर ट्रीट करना है एज अ रिवैल्यूएशन लॉस, और फिर यहाँ पे ओसीआई के अंदर जाके वो अमाउंट क्या हो जाती? माइनस, बिकॉज मैंने आपको अभी अभी यहाँ पे बताया है कि पहले अगर आपका गेन हुआ हुआ है, राइट, और अभी सब्सिक्वेंटली आपका लॉस हो रहा है, इन सच केस पहले ओसीआई का वैल्यू रिड्यूस होगा और उसके बाद कुछ भी अमाउंट बचता है तो पीएनएल में जाएगा। यहाँ पे पहले आपका ओसीआई का वैल्यू रिड्यूस होगा और कुछ अमाउंट बचा ही नहीं है पीएनएल में जाने के लिए, बिकॉज अभी भी मेरा ओसीआई काफी ज्यादा दिख रहा है 73163 तक का। अब अगर लेट से कि इसको मैं थोड़ा सा लॉन्ग कट अप्रोच लेना चाहूं जो कि आपकी कॉस्ट मॉडल में है, तो लॉन्ग कट में भी जो है वो बात तो वैसे की वैसे ही रहेगी। एग्जाम्पल एकदम सिंपल सा ले लेते हैं। मैं यहाँ पे 2000 ऐड करता, मैं यहाँ पे 2000 जो है वो एज सच ऐड करके रखा हूं, राइट। मैं यहाँ पे फिर 2000 ऐड करता, मेरी यहाँ पे अमाउंट आती सिक्स लाख सेवेंटी सेवन थाउजेंड की। फिर मैं यहाँ पे कंपेयर करता तो मेरा क्या होता, लॉस होता 2000 का, राइट, लॉस होता 2000 का, और फिर मैं 2000 का लॉस लेके जाता, तो बात तो वही बन रही है। तो अपने लॉन्ग कट की जगह पे क्या कर रहे हैं, सीधा ट्रीट कर रहे हैं। तो अभी फाइनल कंक्लूजन ऐसा मान के चल सकते हैं कि अगर हम लोग का जो भी प्रोविजन है, अगर हम लोग का जो भी प्रोविजन है वो इंक्रीज हो रहा है पीवी के टर्म्स में, तो उसको आपको ट्रीट करना है एज अ रिवैल्यूएशन लॉस, जिसका पहला इफेक्ट क्या हो जाएगा, you will increase the liability also, and second effect जैसा आप रिवैल्यूएशन लॉस का करते हो वैसे का वैसा। अगर आपका प्रोविजन में डिक्रीज हो रहा है या treat it as a revaluation gain, तो इन सच केस आपका लाइबिलिटी क्या हो जाएगा, डिक्रीज, और रिवैल्यूएशन गेन की जो ट्रीटमेंट होती है वो यहाँ पे आपको करनी है, एज सिंपल एज दैट। मैंने बैकग्राउंड दे दिया है, अब हम सीधा सम सॉल्व करने जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे दिया हुआ है with regards to nuclear power plant. इसमें एक और बात है जो हम लोग को समझनी जरूरी है, बट फॉर नाउ मेरे हिसाब से आपको ये वाली बात अभी तक क्लियर रही रहेगी, राइट। सो क्वेश्चन नंबर 6 यहाँ पे देके रखा हुआ है कि एक एंटिटी है जिसके पास न्यूक्लियर पावर प्लांट है, एक एंटिटी है जिसके पास न्यूक्लियर पावर प्लांट है और उसके रिलेटेड Decommissioning लायबिलिटी भी है। न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो ऑपरेट करना स्टार्ट किया ऑन 1 अप्रैल 2001 और प्लांट की यूजफुल लाइफ है 40 साल। Its initial cost was rupees one lakh twenty thousand. Initial cost यहाँ पे कितनी है, 1,20,000 की है, और इस कॉस्ट के अंदर हमने Decommissioning cost को इंक्लूड करके रखा हुआ है 10,000, और ये 10,000 कैसे आई है, 70,400 के कैश फ्लोज हम लोग ने डिस्काउंट किए हुए 40 इयर्स के अनुसार, और हमारी जो डिस्काउंट रेट है वो 5% है। मतलब आप ऐसा बोल सकते हो कि प्लांट की यूजफुल लाइफ 40 साल है, इसकी इनिशियल कॉस्ट एक लाख बीस है, और इस कॉस्ट के अंदर Decommissioning cost है 10,000 की, और ये पीवी के टर्म्स में है। मतलब मैंने खरीदने के लिए 1,10,000 पे किया रहेगा, ऊपर से लाइबिलिटी और मेरे को इनकर करनी है जिसकी प्रेजेंट वैल्यू आज कितनी है 10,000, जो कि मैंने कहां पे डाल के रखी है कॉस्ट में। तो मेरी बैलेंस शीट कुछ ऐसी दिख रही होगी कि मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ nuclear power plant as rupees one lakh twenty thousand और यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ provision amount which is of rupees ten thousand, as simple as that, right. हम लोग इसको प्रॉपरली सॉल्व करेंगे, पहले पूरा क्वेश्चन एक बार जो है वो ग्रिप में ले लेते हैं, at least for the year 1 की जो इंफॉर्मेशन है वो हम लोग के दिमाग में अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। अब यहाँ पे आपको क्या देके रखा हुआ है, that is कि the entities financial year end on 31st March, assume a market based discounted cash flow valuation of one lakh fifty thousand is obtained at 31st March 2004. This valuation is after deduction of an allowance of rupees 11,600 for decommissioning cost, which represent no change to the original estimate, right? आप इसको थोड़ा सा कुछ इस तरीके से समझिए कि यहाँ पे देखो दो तरीके के वैल्यूअर ऑफन आपको रियलिटी में देखने मिलेंगे। एक वैल्यूअर को आप बोलोगे कि भाई मेरे को इस असेट की वैल्यूएशन करके दे, तो वो क्या करेगा, वो बोलेगा कि यार इस असेट का आपको आज के डेट में जो है वो 1,10,000 मिलेगा और साथ में ये जो 10,000 की लाइबिलिटी है वो भी सामने वाला बंदा टेक ओवर करेगा। तो अगर टोटल मिलाया जाए तो 1,20,000 जो है वो आपको इसकी आज की फेयर वैल्यू मिल रही है। Because consideration के मामले में अगर देखा जाए तो लाइबिलिटी माफ होना अपने आप में क्या होता है, कंसिडरेशन होता है। तो आप समझो इस तरीके से कि मेरी एक फ्लैट है जिसके ऊपर लोन चल रहा है ऑफ रुपीज टेन लैक्स, और इस फ्लैट को जब मैं बेचता हूं तो बेचने के टाइम पे मेरे को सामने वाला 7 लाख रुपए दे रहा है और बोल रहा है कि ये लोन भी मैं क्या कर रहा हूं, हैंड ओवर कर रहा हूं, मतलब मैं अपने नाम ले रहा हूं। इन सच केस मेरे लिए तो कंसिडरेशन की दो अमाउंट है कि एक तो मुझे 7 लाख रिसीव हो रहे हैं दोस्तों, अलोंग विद that मेरे 10 लाख की लाइबिलिटी माफ हो रही है। तो कायदे अनुसार मेरे को इस घर के कितना मिल रहा है, 17 लाख रुपया। सेम इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ऐसा ही हुआ है, सामने वाले बंदे ने जो है लाइबिलिटी जो माफ हो रही है उसकी अमाउंट को एज सच अभी तक फेयर वैल्यू में नहीं लिया है। यहाँ पे लिखा हुआ है साफ-साफ कि 31 मार्च को हम लोग जो है वो वैल्यूएशन कर रहे हैं और 31 मार्च 2004 को टोटल 3 साल बीत चुके हैं। 3 साल बाद हम जब वैल्यूएशन कर रहे हैं तो उस केस में मुझे 1,15,000 रुपया मिल रहा है, लेकिन ये जो लाइबिलिटी माफ हो रही है 11,600 की, उस लाइबिलिटी को अभी तक इस अमाउंट के अंदर नहीं डाला है। कायदे अनुसार मेरी जो कंसिडरेशन है वो 1,15,000 प्लस 11,600, 1,26,600 होना चाहिए और हम लोग ने यहाँ पे फेयर वैल्यू जो है वो 1,15,000 की अभी तक लिख के रखी है। सो मेरे लिए एज सच अगर देखा जाए टोटल इस घर का कितना मिलेगा, तो एक तो 1,15,000 मुझे मिलेगा इन कैश, प्लस मेरी जो लाइबिलिटी है उस वक्त की 11,600 की वो क्या हो जाएगी, माफ। तो ओवरऑल फेयर वैल्यू कितना हो गया, 1,26,600। अब ये पोजीशन आपको देके रखी हुई है 31 मार्च 2004 की। तो पहले तो अपने 31 मार्च 2004 में कितना असेट्स और कितनी लाइबिलिटी दिख रही थी वो अपने देख लेते। यहाँ पे मैंने initially nuclear power plant record किया हुआ है 1,20,000 का। हम यहाँ पे प्रोविजन भी दिखा रहे हैं ऑफ रुपीज 10,000।
इस पे मैं फाइनेंस कॉस्ट ऐड कर देता हूं 3 साल के लिए, बिकॉज ये असेट मैंने परचेज किया था 2001 में और आज दिनांक चल रही है 2004। तो मैंने 3 साल के लिए जब ऐड किया तो 10,000 प्लस 10,000 प्लस 5% प्लस 5% प्लस 5%, तो 11,576 आ रही है। बट इंस्टीट्यूट ने 11,600 लेके रखा हुआ है, बिकॉज यहाँ पे लोग साफ-साफ बोल रहे हैं कि the valuation is after deduction of an allowance of 11,600 for decommissioning. मतलब आज के टाइम पे हमारा जो डीकमीशनिंग प्रोविजन है वो 11,600 का दिख रहा है। तो इन्होंने राउंड ऑफ किया है, उस 24 के अमाउंट को इग्नोर किया है, हम भी इग्नोर करके चलेंगे। और यहाँ पे 1600 का finance cost for 3 years add करेंगे और हमारी अमाउंट हो जाएगी 11,600 की। ये फाइनेंस कॉस्ट ऑफन हमारी जो रिटेन अर्निंग्स है उसको कम करता है, बिकॉज डेबिट होता है, इसलिए इस चीज के कारण हमारा रिटेन अर्निंग्स जो है वो 1600 रुपए से नेगेटिव हुआ रहेगा। एंड यहाँ पे मुझे 3 साल के लिए पावर प्लांट को डेप्रिशिएट कर देना चाहिए, सो वो भी मैं यहाँ पे कर देता हूँ, which is rupees 9000, that is 3000 for 3 years. तो टोटल हमारी यहाँ पे अमाउंट बचती है एक लाख ग्यारह हजार, एक लाख ग्यारह हजार, राइट। अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे ये जो 9000 है वो भी एज सच अगर देखा जाए तो रिटेन अर्निंग्स को नेगेटिव करेगा। तो ओवरऑल इन दोनों अमाउंट ने मेरी रिटेन अर्निंग्स को 10,600 से नेगेटिव करके रखा है, 10,600 से नेगेटिव करके रखा हुआ है। अब नेक्स्ट पॉइंट ऑफ टाइम पे मुझे ये देखना है कि यहाँ पे कितना अमाउंट मेरा रिवैल्यू हो रहा है। सर आज क्या हम लोग का कुछ प्रोविजन कम हो रहा है? बिल्कुल भी नहीं, आज सिर्फ हम लोग का रिवैल्यूएशन हो रहा है और रिवैल्यूएशन की जो अमाउंट है वो कुछ इस तरीके से निकाली है कि बिना अलाउंस को कंसिडर किए हुए हम लोग को मिल रहे हैं 1,15,000। बंदा कैश दे रहा है 1,15,000 का, लेकिन वो 11,600 की जो लाइबिलिटी माफ हुई है वो अभी तक हम लोग ने यहाँ पे ऐड नहीं की है, तो वो लाइबिलिटी भी हमारे लिए जो है वो फेयर वैल्यू का पार्ट है, विच इज 11,600। सर आप कितने की लाइबिलिटी दिख रही है? सॉरी, लाइबिलिटी तो आपकी 11,600 की दिख रही है, कितने की फेयर वैल्यू दिख रही है? 1,26,600 का, 1,26,600 का। अब 1,26,600 का आपका यहाँ पे जो है वो एज सच फेयर वैल्यू आके रखा हुआ है। आप यहाँ पे रीवैल्यूएशन गेन दिखा दोगे दोस्तों 15,600 का, क्योंकि ये गेन हम लोग को सबसे पहली बार हुआ है और उसके कारण 126600 माइनस वन, अ, अ, वन लाख टेन थाउजेंड आपके जो गेन आ रहा है वो आ रहा है 15,600 का। क्योंकि ये गेन पहली बार हुआ है, पहली बार अगर गेन होता है तो वो ओसीआई के अंदर जाता है as a revaluation surplus of rupees 15,600 का पॉजिटिव गेन है। ये हमारी ईयर 1 की सिचुएशन है, ईयर 1 की नहीं रादर फर्स्ट ट्रीटमेंट है, ईयर 1 से लेके ईयर एंड पे 2004 के एंड की सिचुएशन है। चलिए अब हम लोग यहाँ पे 2005 की कहानी देखते हैं, ठीक एक साल बाद की कहानी। यहाँ पे हमें देके रखा हुआ है कि 31 मार्च 2005 को एंटिटी एस्टिमेट कर रहा है कि टेक्नोलॉजिकल चेंजेस के कारण हमारी जो प्रेजेंट वैल्यू के टर्म्स में लाइबिलिटी है, दोस्तों ये जो 70,000 है उसमें से 5000 रिड्यूस नहीं हो रहे। आज के टर्म्स में, आज जो अभी तक हम लोग ने कैलकुलेट नहीं किया हुआ है, आज हमारी जो भी लाइबिलिटी दिख रही है, मैंने इसे आज मतलब 31 मार्च 2005 को हमारी जो भी लाइबिलिटी दिख रही है वो 5000 से रिड्यूस हुई है। और उसी वक्त हम लोग ने वैल्यूएशन ऑफिसर को बुलाया और उसने वैल्यूएशन निकाली है 1,07,000 की, which is net of allowance. मतलब अगेन उस बंदे ने लाइबिलिटी को कंसिडर नहीं किया हुआ है, राइट। अब यहां पे सबसे पहले तो मैं 31 मार्च 2005 की सिचुएशन को लाके छोड़ देता हूं। सबसे पहले मैं यहां पे डेप्रिशिएट करूंगा ये न्यूक्लियर पावर प्लांट को 37 इयर्स की जो लाइफ बची हुई है उसके हिसाब से, तो 12660 डिवाइडेड बाय 37, तो मेरी यहां पे अमाउंट आ रही है 3421, और ये माइनस जब मैं करता हूं तो मेरी अमाउंट बचती है 12660 माइनस 3421, that is 123179, 123179। और यहां पे भी मेरा जो है वो एज सच अगर देखा जाए तो फाइनेंस कॉस्ट ऐड हो जाएगा 5% फॉर 1 ईयर, तो 11,600 प्लस 5% मेरा यहाँ पे अमाउंट आ रहा है 12180। और जब मैं निकालता हूं मेरी फाइनेंस कॉस्ट कितनी आ रही है तो इट इज रुपीज 580। ये जो 580 की अमाउंट है, ये जो 3421 की अमाउंट है, ये दोनों ही अमाउंट दोस्तों हम लोग की रिटेन अर्निंग्स को नेगेटिव कर देगा। सो यहां पे रिटेन अर्निंग्स और ज्यादा नेगेटिव हो जाएगा बाय 580 प्लस 3421, बाय 580 प्लस 3421, तो हमारी यहाँ पे अमाउंट आ जाती है इट इज रुपीज अराउंड 4000। तो इससे और नेगेटिव हो जाएगा और अब मेरी रिटेन अर्निंग्स कुल नेगेटिव में दिख रही होगी। टोटली अगर देखा जाए तो 14,600, 14,600 से मेरा रिटेन अर्निंग्स क्यूमुलेटिवली जो है वो नेगेटिव होके रखा हुआ है। अब हम लोग देखते हैं चेंजेस क्या करनी है। चेंजेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम लोग का प्रोविजन कम हुआ है बाय रुपीज 5000 और मेरा अब लेटेस्ट नया नवेला प्रोविजन दिख रहा है 7180 का, 7180 का। और यहाँ पे प्रोविजन जो कम हुआ है, जैसे कि मैंने आपको बोला था, अगर आपकी लाइबिलिटी कम हो रही है तो मुबारक हो, फायदा हुआ है, इसको आपको ठीक रिवैल्यूएशन गेन की तरह ट्रीटमेंट देनी है। और जैसे हम लोग रिवैल्यूएशन गेन को ट्रीट करते, हम लोग क्या पूछते हैं कि पहले क्या हुआ था, पहले गेन हुआ था, पहले अमाउंट कहां गई थी, ओसीआई में, अब भी अमाउंट कहां चली जाएगी, ओसीआई में। तो ये अमाउंट आपकी ओसीआई में जाके ऐड हो जाएगी बाय रुपीज 5000, बाय रुपीज 5000। और फिर हम लोग को इस मशीनरी को वापस से चेक करना है, इस न्यूक्लियर पावर प्लांट को चेक करना है कि भाई इसकी वैल्यूएशन सही है या गलत दिख रही है। सो कायदे अनुसार यहां पे लिखा हुआ है कि भाई वैल्यूएशन आ रही है 1,07,000 की, 1,07,000 की वैल्यूएशन आ रही है। इसमें आप ये जो अलाउंस है 7180 की लाइबिलिटी का वो ऐड करोगे, बिकॉज 1,07,000 तो आपको नकदी मिलेंगे और 7180 की लाइबिलिटी आपकी कम होके मिलेगी। सो यहां पे मेरी अमाउंट आ रही है 114180, one lakh seven thousand, one lakh seven thousand plus seven one eight zero, तो टोटल अमाउंट मेरी आ रही है 114180 की, राइट। सो इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अगर देखा जाए कंपेयर करते वक्त तो हम लोग को लॉस हुआ है ऑफ अराउंड रुपीज Eight nine nine nine, right. ये हम लोग का जो one two three one seven nine minus one one four one eight zero हम करेंगे तो हमारा लॉस आ रहा है अराउंड एट नाइन नाइन समथिंग। ये लॉस हम लोग का ओसीआई से माइनस हो जाएगा, बिकॉज इसको हम लोग को रिवैल्यूएशन लॉस की तरह ट्रीट करना है, और रिवैल्यूएशन लॉस को अगर हम ट्रीट कर रहे हैं तो सब्सिक्वेंटली गेन हुआ था, अब लॉस हुआ है। अगर कोई भी बैलेंस ओसीआई में दिख रहा है पहले वो क्या होगा, रिड्यूस होगा। अब मैं वो आपका जो पहला वाला लॉजिक मैंने आपको बताया था वापस से मैं यहाँ पे प्रूव कर रहा हूं कि अगर मैं यहाँ पे सीधा रिवैल्यू नहीं करता, मैं कॉस्ट मॉडल पे जाता और कॉस्ट मॉडल के अनुसार मैं ये जो फाइव थाउजेंड है वो पहले यहां से माइनस करता, तो मेरी यहां पे अमाउंट दिखती है one two three one seven nine minus five thousand की, that is rupees one one eight one seven nine की। और इसको जब मैं कंपेयर करता with the new fair value that is one one four one eight zero, तो मेरी यहाँ पे अमाउंट होती अराउंड फोर थाउजेंड के लॉस की, और ये लॉस जो है वो ओसीआई के अंदर जाता। आज भी अगर चेक करोगे तो इंपैक्ट कुछ ऐसा ही हुआ है, आपके पांच हजार का गेन गया है और नौ हजार का लॉस गया है, मतलब नेट अगर देखा जाए तो चार हजार का लॉस ओसीआई में जा रहा है। तो ये बोलेंगे कि भाई आप पहले कॉस्ट से माइनस करते हो फिर वापस से फेयर वैल्यू पे चेक करोगे, तो जब फेयर वैल्यू चेंज हो रही है तो समझ में आता है, बट चेंज नहीं हो रही है तो आपको इतना घुमा के क्यों जाना है, आप सीधा भी तो जा सकते हो। और इसीलिए मैंने आपको बोला whenever there is a decrease in liability, whenever there is a decrease in liability treat it just like revaluation gain, और whenever there is an increase in liability treat it just like revaluation loss. अब इसमें थोड़े से और कॉम्प्लिकेशंस है, बट आपके लिए इतना समझना काफी है जितना आज के लेक्चर में हम लोग ने कवर किया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स हम लोग के लिए इंपॉर्टेंट बनता है, एग्जाम में आने के चांसेस बिल्कुल बनते हैं। आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्रोबेबली इस चैप्टर को रिवाइज करने की कोशिश करेंगे। टिल देन अगर कोई डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाय।